आज हम बनाएंगे ये बहुत ही टेस्टी और एकदम सॉफ्ट जूसी इंडियन मिठाइयों के फ्लेवर्स के साथ बना हुआ ये kesar malai cake. ये वाला जो केक है ना, इसमें आपको केक का फ्लेवर भी रहेगा और साथ में होंगे इंडियन मिठाइयों के फ्लेवर्स जैसे कि रबड़ी, rasmalai, अंगूरी rasmalai, शाही टुकड़ा, फिरनी, जितनी भी इंडियन मिठाइयों के फ्लेवर्स हैं ना वो सब इसी एक रेसिपी में मिल जाएंगे आपको। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और हाँ, इसमें हमें कोई बेकिंग वगैरह नहीं करनी है, पानी से हम इस केक को बनाएंगे। बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा सॉफ्ट और जूसी बनता है ये। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इस केक को बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में मैंने यहाँ पर ये एक चौथाई कप जितना गर्म दूध लिया है। दूध काफ़ी अच्छे से गर्म है। तो इस गर्म दूध में ना हमें थोड़े से Kesar को पहले भिगो कर रख देना है, जिसके लिए एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर ये Kesar के धागे यानी कि saffron स्टैंड्स या zafran ये डाल दिया है। इसे हमें मिक्स करना है और पाँच दस मिनट के लिए हम इसे एक साइड पर रख देंगे। इतने में दूध भी ठंडा हो जाएगा और Kesar भी अपना कलर और फ्लेवर रिलीज़ कर देगा। इसके बाद अब हम सबसे पहले अपनी कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे। तो इसके लिए एक मोटे तले की कढ़ाई में ना सबसे पहले हमें डालना है डेढ़ ग्लास जितना पानी। क्योंकि आज के इस केक को हम बेक नहीं कर रहे हैं इसलिए मैंने नमक नहीं डाला है। हम इसे स्टीम करके बनाएंगे। इससे केक इतना सॉफ्ट बनेगा कि मुंह में जाते ही बस जैसे घुल जाएगा। और फिर इसमें एक स्टैंड रखा और इसे ऊपर से ढक के लो मीडियम फ्लेम के ऊपर इस पानी को गर्म होने देना है दस मिनट तक या तब तक जब तक कि पानी बॉयल होना शुरू हो जाएगा। और इसके बाद अब हम अपने मोल्ड को तैयार कर लेंगे। तो आज के इस केक को बनाने के लिए ना मैंने यहाँ पर ये ओवल शेप की एक हीट प्रूफ ग्लास बोल लिया है। हीट प्रूफ का मतलब है कि हाई टेम्परेचर के ऊपर ये टूटेगा नहीं। अगर आपके पास ऐसी कोई बेकिंग डिश यानी कि हीट प्रूफ ग्लास बोल नहीं है तो आप इसकी जगह नॉर्मल कोई भी एल्यूमिनियम का राउंड या फिर स्क्वायर केक टिन या फिर कोई स्टील का डिब्बा भी ले सकते हो, उसमें भी ये केक बना सकते हो। तो सबसे पहले जो भी मोल्ड ले रहे हो उसे हमें बस ऑयल से ग्रीस कर लेना है। तो मैंने ये जो ओवल बेकिंग डिश ली है इसे मैं ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ और बस हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है। कोई बटर पेपर लगाने की भी ज़रूरत नहीं है हमें। इसके बाद अब हम फाइनली अपने केक का बैटर बनाएंगे, जिसके लिए सबसे पहले बोल में डालना है एक चौथाई कप जितना ऑयल। आप इसकी जगह सेम क्वांटिटी मेल्टेड बटर भी ले सकते हैं। और साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ एक तिहाई कप जितना दही। इसकी जगह दो एग्स डाल सकते हो आप, या फिर जो भी दूसरी एगलेस ऑप्शन है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन की है, वहाँ से चेक कर लीजिएगा। और साथ में इसमें मैंने डाला आधा कप प्लस दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी। इन तीनों चीज़ों को ना हमें पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है तीस चालीस सेकेंड तक। इसके बाद अब हम इसमें फ्लेवर्स भी ऐड कर लेंगे। तो आधा छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ Elaichi Powder और साथ में अब ये जो Kesar वाला दूध हमने भिगो कर रखा था ये भी हम इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। अच्छा, Kesar अगर नहीं है आपके पास तो Kesar फ्लेवर देने के लिए ना आपको Kesar एसेंस मिल जाएगा मार्केट में, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो बस इसे मिक्स किया मैंने और इसके बाद अब हम इस बोल के ऊपर एक छन्नी रखेंगे जिसमें डालेंगे एक कप जितना मैदा, साथ में डालेंगे एक छोटा चम्मच Baking Powder, आधा छोटा चम्मच Baking Soda और एक पिंच नमक डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को छान लेना है।
आ, इसके बाद अब एक स्पेचुला के साथ ना हम इसे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इस तरह से कट और फोल्ड करते हुए मिक्स करेंगे। इस स्टेज के ऊपर बहुत ज़रूर ध्यान रखना है कि कभी भी ओवर मिक्स या विगरसली मिक्स नहीं करना है। और मिक्स करने के बाद अभी बैटर थोड़ा थिक है तो एक तिहाई कप जितना दूध मैंने और लिया है, इसे बस थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करना है और हल्के हाथों से मिक्स कर लेना है। अच्छा, इस बैटर में ना मुझे थोड़े से लम्स लग रहे थे, जिसे निकालने के लिए अब मैं विस्क यूज़ कर रही हूँ, बट इसके साथ एक ही डायरेक्शन में और बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करना है। तो फाइनली हमारा ये बैटर तैयार हो गया है, रिबन फ्लूइड कंसिस्टेंसी है इसकी। अच्छा, इस बैटर में ना मैं थोड़ा सा येलो फूड कलर भी ऐड कर रही हूँ, ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। तो बस दो तीन ड्रॉप्स डालने के बाद मिक्स किया और हमारा ये बैटर तैयार हो गया है। कितना अच्छा कलर आया है इसके ऊपर। तो अब इस बैटर को हम डाल देंगे अपने इस ग्रीस किए हुए मोल्ड में। मोल्ड को थोड़ा टैप कर लेंगे। आ, इसके बाद अब इतनी देर में ये पानी भी अच्छे से बॉईल होना शुरू हो गया है, तो फ्लेम को बिल्कुल लो करेंगे और इसमें केयरफुली अपना ये मोल्ड रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के हमें इसे बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर स्टीम होने देना है तकरीबन 25 से 35 मिनट तक। और ये टाइमिंग्स थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो 25 मिनट के बाद आप इसे ज़रूर चेक करिएगा। और हाँ, स्टीम की बजाय आप इसे बेक भी कर सकते हो। बेकिंग की टाइमिंग, टेम्परेचर मैंने सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से चेक कर लीजिएगा। तो जब तक हमारा ये केक बन रहा है तब तक हम अपने इस केक के लिए रबड़ी को भी बना लेंगे, जिसके लिए ना सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये 600 सौ एम एल लिया है दूध। ये उबला हुआ दूध था, उबालने के बाद उसके ऊपर जो मलाई आ जाती है वो भी मैंने दूध में साथ में ही डाल दी है। आपके पास कच्चा दूध हो तो वो ले लीजिएगा। तो इस दूध में अब हम डालेंगे ढाई बड़े चम्मच या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी, और साथ ही में थोड़े से फ्लेवर्स डाल देंगे। तो एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने डाला Elaichi Powder और आठ दस धागे मैं इसमें भी केसर ऐड कर रही हूँ ताकि इसमें भी एक केसर का फ्लेवर आ जाए। आप अपना मनपसंद कोई और दूसरा फ्लेवर भी अब यूज़ कर सकते हो या सिर्फ Elaichi Powder ले लीजिएगा। तो दूध को थोड़ा मिक्स करेंगे और इसे पहले हाई फ्लेम के ऊपर उबाल आने तक पकाएंगे। तो आप देख रहे हो कि दूध में उबाल आना शुरू हो गया है। अब फ्लेम को हम मीडियम हाई के ऊपर कर लेंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। तब तक पकाएंगे जब तक कि ये जो दूध है ना ये रिड्यूस होकर आधा रह जाएगा। और हाँ, इसे पकाते हुए पैन के बॉटम तक चलाइएगा और जो भी मलाई साइड पे आती जाएगी ना उसको भी स्क्रेप करके वापस से ही दूध में डालते जाना है। और सिर्फ 300 सौ एम एल रह जाएगा ये दूध, तब तक पका लेना है। और इतनी देर में अब हमारे इस केक को रखे हुए मुझे पूरे 30 मिनट हुए हैं। वाओ, आप देख रहे हो कि केक के ऊपर कितना अच्छा कलर आया है, ऊपर का सरफेस एकदम ड्राई है। तो अब मैं एक बार टूथपिक से भी इसे चेक कर रही हूँ, टूथपिक भी बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल ड्राई है। इसका मतलब है कि केक अच्छे से पक गया है। तो बस अब हम अपने इस मोल्ड को निकाल के रैक के ऊपर रख देंगे। केक को थोड़ी देर के लिए एक साइड पर रखेंगे ताकि थोड़ा सा ठंडा हो जाए, पूरी तरह ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है। ये वाला जो केक है ना ये बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा सॉफ्ट और स्पॉन्जी मॉइस्ट बनता है। आप देख रहे हो कि कितना ज़्यादा सॉफ्ट है ये अभी से। अभी तो हम इसके ऊपर और भी ज़्यादा रबड़ी पोर करेंगे जिससे ये एकदम सॉफ्ट और जूसी हो जाएगा। आ, इसके बाद अब ये जो रबड़ी हमने पकने के लिए रखी थी इसे भी रखे हुए तकरीबन 10-15 मिनट हुए हैं। दूध रिड्यूस होकर आधा रह गया है, तकरीबन 300 सौ एम एल है ये अब। तो हमें इसे इतना ही पकाना है, इससे ज़्यादा थिक नहीं करेंगे, हमें थोड़ी पतली रबड़ी चाहिए। वैसे भी थोड़ी ठंडी होकर ये और भी थिक हो जाएगी। तो बस गैस को बंद करके अब इस रबड़ी को हम एक साइड पर रख देंगे ताकि ये भी थोड़ी सी ठंडी हो जाए।
और थोड़ी देर के बाद अब हमारा ये केक थोड़ा सा ठंडा हो गया है। पूरी तरह से ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें इसे डीमोल्ड नहीं करना है। ये केक अभी भी हल्का हल्का सा वार्म है नीचे की तरफ से, तो मैं इसी स्टेज के ऊपर ही इसके ऊपर रबड़ी पोर कर दूँगी। तो जिसके लिए सबसे पहले हम एक बार चाकू से ना साइड्स को इस तरह से अलग कर लेंगे। हालांकि हमें केक को डीमोल्ड नहीं करना है, बट फिर भी एक बार चाकू से साइड्स को अलग करना ज़रूरी है ताकि बाद में हमें डीमोल्ड करना ईजी हो। और इसके बाद अब किसी भी फोक या फिर टूथपिक के साथ ना हम अपने इस केक को इस तरह से जगह जगह पर प्रिक कर लेंगे। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं ताकि जब हम इसके ऊपर रबड़ी पोर करेंगे ना तो वो अच्छे से केक के अंदर तक अब्जॉर्ब हो जाए और केक अंदर तक जूसी बनेगा। तो पूरा अच्छे से इसे प्रिक कर लेना है। इसके बाद अब ये जो रबड़ी हमने ठंडी होने के लिए रखी थी, अब ये भी ठंडी होकर रूम टेम्परेचर पर आ गई है। तो इस रबड़ी को अब हम अपने इस केक के ऊपर पोर कर देंगे। और हाँ, सारी रबड़ी मैं नहीं डाल रही हूँ इसी स्टेज के ऊपर, मैंने सिर्फ आधी ही रबड़ी डाली है। बाकी की आधी रबड़ी को हम रख लेंगे, जिसे हम बाद में हर स्लाइस के साथ सर्व करेंगे, ये और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। अच्छा, ये रबड़ी पोर करने के बाद ना मैं हल्का हल्का सा फिर से प्रिक कर रही हूँ ताकि रबड़ी अंदर तक अब्जॉर्ब हो जाए। और हाँ, ये वाला जो केक है ना, इसे आप सिंपल इस तरह से बस रबड़ी पोर करके थोड़ा सा ठंडा करके फिर इसे सर्व करो अपने गेस्ट को, ये सबको तब भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। जैसे मैंने अपना malai cake बनाया था, बट आज इस केक में एक अलग ही फ्लेवर देने के लिए ना मैं एक पतली सी लेयर क्रीम की भी दूंगी इसके ऊपर, जिससे इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा एनहेंस होकर आएगा और आपको लगेगा कि आप केक प्लस मिठाई का कुछ कॉम्बिनेशन सा खा रहे हैं। तो इसके लिए सबसे पहले इस बोल को तो हम पाँच दस मिनट के लिए एक साइड पर रख देते हैं ताकि जो केक है ये रबड़ी को अच्छे से अब्जॉर्ब कर ले। और इतनी देर में हम अपनी क्रीम को व्हिप कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये आधा कप जितनी नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम ली है। वैसे ये वाला जो केक है ना, इसमें आप चाहो तो ब्लू पैक वाली अमूल की जो फ्रेश क्रीम आती है उसे भी व्हिप करके यूज़ कर सकते हो, बट उसे अच्छे से व्हिप करिएगा। और उसे प्रॉपरली कैसे व्हिप करना है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और हाँ, इस वाली क्रीम में चीनी ऑलरेडी होती है तो चीनी मैं ऐड नहीं कर रही हूँ, बट थोड़ा सा फ्लेवर ज़रूर ऐड करूँगी। तो आधा छोटा चम्मच जितना मैं इसमें Elaichi Powder ऐड कर रही हूँ। आप अपना मनपसंद कोई भी और फ्लेवर रख सकते हो। तो बस इसे अब हम व्हिप करेंगे तब तक जब तक इसमें स्टिफ पीक्स बननी शुरू हो जाएंगी। तो क्रीम में स्टिफ पीक्स बनने लग गई हैं, क्रीम हमारी पूरे अच्छे से व्हिप हो गई है। इस वाले केक के लिए ना अगर थोड़ी सी सॉफ्ट क्रीम भी रहेगी ना तब भी चल जाएगा। और इतनी देर में अब हमने ये जो केक को एक साइड पर रखा था, अब आप देख रहे हो कि इसने काफ़ी अच्छे से रबड़ी को थोड़ा थोड़ा अब्जॉर्ब कर लिया है। तो इसी स्टेज के ऊपर अब हम इसके ऊपर डाल देंगे अपनी ये क्रीम की एक लेयर। तो जितनी क्रीम है उसे डाल के अच्छे से इसे स्मूथ कर लेंगे, पूरे केक के ऊपर फैला लेंगे, हल्का सा स्मूथ करेंगे। आ, इसके बाद एक स्पेचुला के साथ ना मैं बस इसके ऊपर इस तरह से एक रैंडम सा डिज़ाइन सा बना रही हूँ। ऑप्शनल है, आप जैसे चाहो वैसे रख सकते हो इस फूल को। आ, इसके बाद अब एंड में इसकी गार्निशिंग के लिए मैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पिस्ता डाल रही हूँ, आप जैसे चाहो वैसे गार्निश कर सकते हो। और इसी के साथ तैयार हो गया है हमारा ये मिठाई के फ्लेवर्स के साथ बना हुआ केक। तो अब इस बोल को ना हम आधे से एक घंटे के लिए एक बार फ्रिज में रख देंगे ताकि रबड़ी भी अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएगी और ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा और फिर हम इसे सर्व करेंगे।
तो सिर्फ एक घंटे तक ही मैंने इसे फ्रिज में रखा और अब हमारा ये मिठाई के फ्लेवर्स के साथ बना हुआ केक बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है। अब हम इसे स्लाइसेस में कट करेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। मेरे कट करने से आपको इसका सॉफ्टनेस तो पता चल ही गई होगी और देखने में ही कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है ये। ये वाले केक को आप मिठाई बोलिए या फिर केक या फिर mithai cake, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वाओ, इसके अंदर का टेक्सचर देख रहे हो आप, केक इसमें एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी है और अंदर तक इसमें रबड़ी अब्जॉर्ब हो गई है, जिससे ना जूसी बना है ये केक और साथ में ऊपर से हल्की सी क्रीम की लेयर, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये केक। और हाँ, सर्विंग के टाइम पे थोड़ी सी एक्स्ट्रा रबड़ी पोर करके सर्व करो, ये सबको बहुत पसंद आएगा। तो आप भी ट्राई करिए इस रेसिपी को, मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करिएगा। पिक्चर्स इन सारी रेसिपीज़ के आप मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हो। और रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।